4 सितंबर 2021 को हिमाचल प्रदेश सरकार कैबिनेट की मीटिंग होती है और बहुत ही महत्वपूर्ण मीटिंग थी, क्योंकि इस कैबिनेट में बहुत से नवीनतम निर्णय भी सरकार को लेने थे। और एक सबसे बड़ी बात जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम के अभ्यर्थियों के लिए एक जिज्ञासा का कारण रहता है इस कैबिनेट <coughs> की मीटिंग में, वो ये रहता है कि आखिर कितनी वैकेंसी किस सेक्टर में निकाली गई है। तो यहाँ पे आपको इस वीडियो में बताएंगे। शिक्षा विभाग में भी कुछ नवीन पद सृजित किए गए हैं, जीआईटी के कुछ पद है, विभिन्न तरह के जो हमारी म्यूनिसिपल कॉरपोरेशंस हैं उसमें भी कुछ पद सरकार के द्वारा अप्रूव किए गए हैं। संपूर्ण जानकारी आपको यहाँ पे दी जाएगी। सबसे पहले <coughs> सबसे बड़ी खबर थी कि हिमाचल प्रदेश सरकार स्कूलों को खोलने के लिए क्या निर्णय लेगी। तो फिलहाल हिमाचल प्रदेश सरकार द्वारा 14 सितंबर 2021 तक सरकारी संस्थानों को बंद रखने का निर्णय लिया गया है, जिसमें स्कूलों के लिए विशेष तौर पे रिस्ट्रिक्शन है <coughs> कि नहीं खुलेंगे। आपको ज्ञात होगा वर्तमान में स्कूली शिक्षा में यदि हम बात करें तो उनका फर्स्ट टर्मिनल एग्जामिनेशन भी चल रहा है, तो ऐसे में आ, बच्चों के लिए स्कूल में आने का आ, कोई ज़्यादा औचित्य भी नहीं था। और दूसरा जो अभी जैसे कहा गया है कि <clears throat> शिक्षा विभाग तथा जो स्वास्थ्य विभाग है <clears throat> उसकी जो रिपोर्टिंग थी, कोरोना के केस बढ़ रहे थे, जिस कारण आज ये भी खबर आई है कि जो बाई इलेक्शन हिमाचल में होने थे उनको भी आगे एक्सटेंड किया जा सकता है, लेकिन अभी ये कंफर्म नहीं है। तो यहाँ पे देखिए आप मान के चलिए कि हिमाचल प्रदेश में 14 सितंबर तक स्कूल बंद है। और अब देखिए उसके अलावा बहुत ही महत्वपूर्ण यहाँ पे निर्णय लिया गया है। कैबिनेट ने हिमाचल प्रदेश भवन एवं अन्य निर्माण श्रमिक रोजगार नियमन एवं सेवा शर्त नियम 2008 में संशोधन को अपनी मंजूरी प्रदान की गई है। अक्सर कॉम्पिटिटिव एग्जाम में ये पूछ लिया जाता है कि कब इस तरह की जो चीज़ सुर्खियों में रहती है तो आपसे पूछा जा सकता है कि कब ये नियम बने थे, तो 2008 आपने याद रखना है। एक और यहाँ पे निर्णय लिया गया है, <clears throat> पहली से आठवीं कक्षा तक जो श्रमिकों के बच्चों के लिए सरकार यहाँ पे धनराशि देती थी, तो उसका भी यहाँ पे देखिए कुछ यहाँ पे एक्सटेंड इसको किया गया है। तो ये भी आपके लिए एक खबर ही माना जा सकता है, एक खबर ही है, ठीक है जी। लेकिन अब यहाँ पे यदि आप देखेंगे तो यहाँ पे आप देख लीजिए, यहाँ पे कहा गया है कि इसमें देखिए स्कूलों के बारे में बात की जा रही है। मंत्रिमंडल की बैठक में स्कूलों को बंद रखने का फैसला लिया गया है। स्कूलों को बंद रखने की तारीख की जानकारी आपदा प्रबंधन की अधिसूचना में होगी। ऐसा कहा जा रहा है उसमें कि चौदह तारीख तक स्कूलों को बंद करने का प्रावधान किया गया है। विभिन्न तरह के पोर्टल के माध्यम से ये जानकारी हमारे तक भी पहुँच पाई है, लेकिन इसकी निश्चित तिथि क्या रहेगी उसके बारे में आपको आगे भी हम अपडेट करते रहेंगे। सुंदरनगर विधानसभा क्षेत्र में एक चनोग अटल आदर्श विद्यालय बनाने का भी सरकार के द्वारा निर्णय लिया गया है। यहाँ पे आपको बताना चाहेंगे <clears throat> सरकार के द्वारा विभिन्न तरह के जो हमारे स्कूल थे, जो कोई हाई था उसको सीनियर सेकेंडरी कर दिया है। यदि एग्जिस्टिंग में सीनियर सेकेंडरी स्कूल में आर्ट्स चल रहा था तो वहाँ पे कोई अन्य स्ट्रीम कर दिया गया है। इस तरह के देखिए नवीनतम जो स्कूलों में अपग्रेड किया गया है तो वहाँ पर देखिए कुछ वैकेंसीज भी आपको देनी पड़ेगी। तो यहाँ पर अब वो वैकेंसी का सिलसिला शुरू हो चुका है। तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे अपनी स्क्रीन पर स्कूलों के लिए विभिन्न श्रेणी के 12 पद सृजित करने का निर्णय लिया गया है, ठीक है जी। तो ये स्कूल आपके जो हाई स्कूल है और सीनियर सेकेंडरी है वहाँ पे पद रहेंगे।
इसके अलावा आपको बता दें यहाँ पे यदि आप आगे चलेंगे, देखिए बिलासपुर के स्वारघाट में प्राथमिक विद्यालय री खास को मिडिल स्कूल में अपग्रेड करने और तीन पदों को भरने का निर्णय यहाँ पे लिया गया है। इसके अलावा देखिए जो और स्कूल भी अपग्रेड किए गए हैं, बारह पद वहाँ पे भी सृजित किए गए हैं। तो इस तरह से आप देख रहे होंगे बारह पहले थे, बारह एग्जिस्टिंग में यहाँ पे और पद बताए जा रहे हैं। तो ये सिलसिला इसी तरह से आगे देखिए, आगे जितने भी यहाँ पे किए गए हैं कोई ना कोई वैकेंसी यहाँ पे सरकार के द्वारा जरूर क्रिएट की गई है। जिस स्कूल को अपग्रेड किया गया वहाँ पे वैकेंसीज का भी विशेष ध्यान रखा गया है। और इसके अलावा आप आगे देख रहे होंगे यहाँ पे नेक्स्ट यहाँ पे यदि हम बात करें तो कैबिनेट में मंडी जिला के कोटली उपमंडल सिविल बनाने को भी <clears throat> मंजूरी दी गई है। इसके अलावा देखिए और भी बहुत से यहाँ पे यदि आप बात करेंगे नए पशु अस्पताल खोलने और पदों को सृजित करने का भी निर्णय लिया गया है। इसी सिलसिले में आप आगे देखिए यहाँ पे तो पंडित जवाहरलाल नेहरू राजकीय चिकित्सा महाविद्यालय चंबा सरोल के लिए जल शक्ति विभाग का नया खंड सृजित करने का भी निर्णय को स्वीकृति प्रदान की गई है। अब चलते हैं जो हमारे नवगठित म्युनिसिपल कॉरपोरेशन है, एमसीज है। तो देखिए उनमें बात करें सबसे पुरानी हमारे पास शिमला है, दूसरे नंबर पर धर्मशाला आती है, तीन नवीनतम जो बनी है उसमें है सोलन, मंडी और पालमपुर। तो इनमें देखिए पंद्रह पदों को भरने की सरकार के द्वारा अप्रूवल दी गई है। इसमें देखिए आप दो जेई के पद है और स्वच्छता पर्यवेक्षक के दो ड्राफ्ट्समैन के स्थान पर जूनियर ड्राफ्ट्समैन का एक पद, पीए के स्थान पर डाटा एंट्री ऑपरेटर तीन पद और जेआईटी के भी यहाँ पे चार पद आउटसोर्स पर आधार पर भरने का निर्णय सरकार के द्वारा ये लिया गया है। तो देखिए इस तरह के पद आपको देख रहे होंगे, विभिन्न तरह के पद आपको देखने को मिलते हैं। और एक बड़ी खबर यहाँ पे हिमाचल प्रदेश प्रशासनिक सेवा के अभ्यर्थियों के लिए बता दें, इस कैबिनेट मीटिंग में दो पद और अप्रूव कर दिए गए हैं। इसके अलावा लोक निर्माण विभाग यानी पीडब्ल्यूडी में कनिष्ठक तकनीशियन विद्युत के 12 पदों को भरने का भी सीधी भर्ती के माध्यम से भरने का निर्णय सरकार की तरफ से लिया गया है। ग्रामीण विकास विभाग के अंतर्गत विकास खंड प्रागपुर, काजा, बैजनाथ एवं घुमारवीं में चालकों के चार पदों को भरने का निर्णय भी इस कैबिनेट की मीटिंग में लिया गया है। इसके अलावा यदि बात करें तो कृषि विश्वविद्यालय पालमपुर में सह निदेशक के छह पदों को भरने का निर्णय लिया गया है। और देखिए सिरमौर जिले के पछात क्षेत्र के सरहान विश्राम गृह में तीन स्वीट के निर्माण के लिए भी स्वीकृति प्रदान की गई है। बलद्वाड़ा में नए लोक निर्माण विभाग के विश्राम गृह के निर्माण को मंजूरी दी गई है। इस तरह के और भी महत्वपूर्ण निर्णय यहाँ पे आपको दिख रहे सरकार के द्वारा लिए गए हैं। तो कुल मिला के बात करें तो कॉम्पिटिटिव एग्जाम के अभ्यर्थियों के लिए काफ़ी अच्छी कैबिनेट रही। बहुत से पदों को यहाँ पे भरने की बात की गई है, चाहे नॉन टीचिंग की बात करें या टीचिंग की बात करें। लेकिन अब आपका दायित्व ये बनता है कि आप नियमित रूप से अपनी पढ़ाई जारी रखें। हिमाचल प्रदेश में यदि आपने सरकारी नौकरी लेनी है तो हिमाचल प्रदेश के सामान्य ज्ञान को मजबूत कीजिए। हिमाचल प्रदेश एक समग्र अध्ययन किताब में दस हज़ार प्लस प्लस क्वेश्चन बैंक का संक्षिप्त नोट्स के फॉर्म में क्वेश्चन तैयार किए गए हैं, जिन्हें आप बड़ी सरलता से पढ़ सकते हैं। विभिन्न तरह के कॉम्पिटिटिव एग्जाम में काफ़ी खरी उतर रही है इस पुस्तिका की यदि बात की जाए।
तो Elite Study कोलाटिन वेबसाइट से आप इस किताब को एक बार रिव्यू कर सकते हैं। इसके अलावा फॉरेस्ट गार्ड, पुलिस एटसेट्रा की बहुत ही महत्वपूर्ण किताबें भी हमारी टीम के द्वारा लॉन्च की गई है। और यहाँ पे आप देख रहे होंगे एच एस अलाइड और एन टी के लिए हमारी टीम के द्वारा दस हज़ार plus plus N C R T based fact की एक बुक लॉन्च की गई है। और भी बहुत सी महत्वपूर्ण किताबें आपको इस प्लेटफॉर्म पे मिल जाएंगी। तो Elite Study कोलाटिन वेबसाइट को विजिट कीजिएगा और नियमित रूप से पढ़ते रहिएगा। निश्चित तौर पे आने वाला समय आपका सुखद होगा और हिमाचल प्रदेश सरकार में आपका सरकारी नौकरी पाने का सपना भी साकार हो सकता है। उसके लिए आपको एक चीज़ का ही ध्यान रखना है, नियमित रूप से कंटिन्यूसली अपने पढ़ाई करते रहना है। Thank you very much. Keep watching Elite Study YouTube channel.